कि अज़ो फ्रेंड्स बेलकम बैग तो माय चैनल दिट्रेंड्स आर देखे यह वाली पैटर्न में आपको बताऊंगी यह बेबी स्वेटर बना हुआ है और इसमें यही पैटर्न डला हुआ है तो देखे इस पैटर्न को बनाने के लिए हमें इस एक्स के मल्टीपल में फंदे चाहिए होंगे और चार फंदे हमें एक्स्ट्रा चाहिए होंगे यह जो पैटर्न है आपको छे सिलाईयों में बन करके कम्प्लीट हो जाएगी रो फर्स्ट देखेगा पहला फंदा मुतार लेंगे और तीन फंदे हम उल्टे बनाएंगे एक, 2, 3 दिन फंदे हमने उल्टे बना लिए हैं उनको पीछे ले करके जाएंगे और दो फंदे हम सीधे बनेंगे एक, और ये, 2 फिर से हम उनको आगे लेखे करके आएंगे और 4 फंदे उल्टे बनेंगे एक, दो, तीन, और ये चार, चार फंदे हमने उल्टे बना लिये हैं, फिर हम उनको पीछे ले करके जाएंगे, और दो फंदे सिध्य बनेंगे, एक, और ये दो, दो फंदे हमने सिध्य बना लिये हैं, फिर हम उनको आगे ले करके आएंगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, 7. ग्याय। 4 पंदे 5 हां पिछा 6 फंदे 5 फिर रह में पिछा 5 दिया हैं। चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, और ये चार, चार फंदे हमने उल्टे बना लिए, फिर उनको पीछे ले करके जाएंगे, दो फंदे सिधे, एक, दो, यानि चार फंदे उल्टे, दो फंदे सिधे, चार फंदे उल्टे, दो फंदे सिधे, रो फरस्ट हमी इसी प्रकार से पूरी complete करनी है देखिए यह लास्ट का फंदा जो है इसे हम यहीं बना लेंगे अब उल्टी साइड से देखिएगा फ्रेंड्स रोटू रोटू में हमें क्या करना है कि जो फंदा हमें जैसा दीख रहा है वैसे ही हम बुनेंगे यानि कि पहला फंदा मुतार लेंगे उन तिन फंदा हमारा सीधा हो गया फिर उनको आगे लेकर के आएंगे दो फंदे उल्टे एक और ये दो फिर उनको पीछे लेकर के जाएंगे चार फंदे सीधे एक दो तीन और ये चार फिर हम उनको आगे लेकर के आएंगे दो फंदे उल्टे एक और ये दो फिर उनको चार, फिर उनको आगे लेकर क्या आएंगे, दो फंदे उल्टे उल्टे रोटू जो हम पूरी इसी परकार से जो है, कम्पिलिट करेंगे, रोट तर देखिएगा फ्रेंज्स, पहला फंदा मुतार लेंगे, और दो फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, और ये दो, दो फंदे उल्टे बना लिए हैं उन 28 सीधा फंदा है इसे हम आगे लेकर करकर आएंगे और आगे वाले मुलते मुल्टे पार में करके जाएंगे टिंट निडिल प्रकार से उतार लेंगे और एक और ये दो दोनों फंदों को हम सीधा बुन लेंगे जो हमने पल्टा दोनों उसे हम दोनों को सीधा बुन लेंगे अब देखे ये वाला सीधा फंदा हमारा बचा है तो इसे हम उल्टे फंदे को हम पीछे से आगे लेकर के आएंगे और आगे वाले सीधे फंदे को आगे से हम पीछे लेकर के जाएंगे इस परकार से और फिर इन दो फंदों को भी हम सीधा बुलनेंगे फिर हम उनको आगे लेकर के आएंगे और दो फंदे उल्टे बुलनेंगे एक और ये दो दो फंदे हमने उल्टे बुलनेंगे उनको पीछे ले करके जाएंगे एक सीधा फंदा और एक उल्टा फंदा सीधा फंदा को हम आगे ले करके आएंगे आगे से और उल्टे वाले फंदे को हम पीछे से पीछे ले करके जाएंगे और फिर इसे हम इस परकार से चढ़ा लेंगे नुदिल पे और इन दोनों फंदों को फिर से हम इस परकार से सीधा बना लेंगे, फिर हम उनको आगे लेकर के आएंगे, दो फंदे उल्टे बनाएंगे, उनको पीछे लेकर के जाएंगे, एक उल्टा फंदा और एक सीधा फंदा, सीधा फंदा को हम आगे से आगे लेकर के आएंगे, औ और उल्टे फंदे को हम आगे से पीछे से ही पीछे लेकर के जाएंगे और इन दोनों फंदों को फिर हम सीधा बुल लेंगे फिर देखिएगा ये सीधा फंदा और ये उल्टा उल्टे फंदे को हम पीछे से पीछे लेकर के आएंगे पीछे से आगे लेकर के आएंगे और सिधे फंदे को हम आगे से पीछे लेकर के जाएंगे और इन दोनों फंदों को फिर से हम सिधा बुल लेंगे पूरी रोह हम इसी परकाशे कंप्लेट करेंगे फिर हम उनको आगे लेकर के आएंगे दो फंदे उल्टे बनाएंगे फिर हम उनको पीछे ले करके जाएंगे एक सिधा फंदा और एक उल्टा फंदा सिधा फंदे को हम आगे से आगे ले करके आएंगे उल्टे फंदे को हम पीछे से पीछे ले करके जाएंगे और इन दोनों फंदों को हम सीधा बुन लेंगे फिर हम एक सीधा फंदा और एक उल्टा फंदा उल्टे फंदे को हम पीछे से आगे लेकर के आएंगे और सीधा फंदा को हम आगे से पीछे लेकर के जाएंगे और इन दोनों फंदों को फिर से हम सीधा बना लेंगे फिर हम उनको आगे लेकर के आएंगे और लास्ट के जो बच्चे हुए फंदे हैं इसे हम उल्टा बना लेंगे रो फोर्थ देखिएगा फ्रेंड्स पहला फंदा हम उतार लेंगे और उनको हम पीछे लेकर कर जाएंगे दो फंदे सिधे बिनाएंगे एक और ये दो दो फंदे हमने सिधे बिनाएं उनको आगे लेकर कर आएंगे अब हम चार फंदे उल्टे बिनाएंगे एक दो तीन और ये चार फिर हम उनको पीछे लेकर कर जाएंगे दो फंदे सिधे एक और ये दो फिर हम उनको आगे लेकर कर आएंगे चार फंदे उल्टे एक दो तीन और ये चार फिर उनको पीछे लेकर कर जाएंगे दो फंदे सिधे एक दो उनको आगे ले करके आएंगे 4 फंदे उल्टे 1 2 3 और ये 4 रो 3 जो है पूरी इसी परकार से हम complete करेंगे 4 फंदे उल्टे 2 फंदे सीधे 4 फंदे उल्टे 2 सीधे 4 फंदे उल्टे 2 सीधे रो 5 देखिएगा friends पहला फंदा हम उतार लेंगे एक फंदा हम उल्टा बुनेंगे फिर हम उनको पीछे ले करके जाएंगे एक उल्टा फंदा और एक सीधा फंदा इन दोनों को हम पलतेंगे अपने अस्थां से तो सीधा फंदा को हम आगे ले करके आएंगे आगे से और उल्टा फंदा को आगे से हम पीछे ले करके जाएंगे, पीछे की और से, और हम तीन फंदे सिधे बुनेंगे, एक, दो, तीन, तीन फंदा हमने सिधा बुन लिया, तो ये इधर कपाट हो गया, अब इधर वला पर, तो एक फंदा हम और पहले सिधा बुनेंगे, यानि चार ऐसेर में सीधिभोनेंalon Lay Jam UV और एक उल्टा-फंदा है तो उल्टे-फंदे को हम पीछे से शिदा-फंदे को हम आघे लेकर के आएंगे और ढाये वाले फंदे सीधे-फंदे को हम आगे से पिछे ले करके जाएंगे और उसके बाद चार फंदे हम सीधे बुनेंगे एक दो तीन और ये चार चार फंदा हमने सीधे बुन लिए अब ये एक सीधा फंदा बचा हुआ और एक उल्टा फंदा उल्टे वाले फंदे को हम पीछे से आगे ले करके आएंगे और ये आगे वाले फ फंदों को फिर से हम बापस सीधा बना लेंगे फिर देखेगा ये सीधा फंदा और WILLट फंद ये ले घंखे से पीछे ले करके जाएंगे और सिंधे फंदे को पीछे से आगे करके आईएंगे इसके बाद छार फंदे सिधे बनेंगे एक दो तीन और ये चार फंदा हमारा सिधा हो गया फिर एक सिधा फंदा और ये उल्टा उल्टे फंदे को हम पीछे से आगे लेकर के आएंगे और आगे वाले सिधे फंदे को हम आगे से पीछे लेकर के जाएंगे और फिर इन दोनों फंदों को हम इस परकार से सीधा बुन लेंगे row 5 जो है हमारी पूरी इसी परकार से complete होगी row 5 हमारी complete हो गई है row 6 जो है row 6 में हम पूरी सिलाई उल्टी बनाएंगे इसमें कोई भी फंदा हमारा सीधा नहीं होगा क्योंकि हमने राइट साइड से कोई भी फंदा जो है उल्टा नहीं बुना है फ्रेंड्स हमारा एक और चैनल है निसी जाम लाफ स्टाइल अब उसे भीजिट कर सकते हैं जाकर के आप डारेक्ट यूटूब में सर्च करके निसी जाम लाफ स्टाइल विजिट कर सकते हैं या फिर उसकी लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे ले दूँगी अप वहां से जाकर के विजिट कर सकते हैं और देखिए ये फ्रेंड्स इस प्रकार से जो है ये पैटर्न बनता है बहुत ही प्यारा पैट को मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज फ्रेंड्स मेरे चैनल को लाइक से और सब्सक्राइब करना ना भूले शाथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर लिजिएगा और अलवाला जो नोटिफिकेशन है उसे आप दवा लिजिएगा ऐसे ही ताकि जैसे ही मैं वीडियो अप्लोड करूं आपको इसकी इंफ्रमेशन मिल सके थैंक यू